नमस्कार दोस्तों आफ सकत स्वागाए थैं विकासर मस्वें पर हिंदुस्तान कर सबसे बड़ा स्पोर्ट इवेंट आई-पी-अलोज्टों अब टाटा के नाम होने जा रहा है जी हां टाटा के नाम को टाइटल स्पांसर करें आप यह जो है वीवो के नाम पर था रेफरे दोस्तान और चाइना के रिलस्टिंग कैसे हम सब को पता ही है बताने को जरूत नहीं है इस विशली गलवान घाटी को लेकि जो है हमारे देश के बीच में आई दिन छरप्स होते हैं जो कि बिलकुछ सही नहीं है और सही दोस्तों कि यूदि चैनिस कंपनी को भार निकाले द दोस्तों 2008 से लेकर 2012 तक जो है डिल्या टाइटर रिस्पाउंसर था और इसके लिए पर यह पे चालीश करोड रुपे जी हां अब 2013 से लेकर 2015 से प्था पैसि को जिए पैसिको कंपनी है वो इसके लिए पे गिया है एक्टी करोड रुपीज पर यह विवो ने पर यह पे कि हंडेड करोड रुपीज फिर 2018 से लेकर 2021 करार नामा हुआ चुछ 22 तक हुआ है इस साल का भी पांच साल का इसके लिए पर यह पे किया 440 करोड रुपीज पर 2020 में जो है गलवांस वैली में जड़ा कुई उसके बाद हिंदुस्तान ने डिसाइड किया कि वीवो को हम नहीं करने देंगे उस वक्त ड्रीम 11 जो एक गेमिंग कंपणी दोस्तों उसने पे कि है 222 करोड रुपीज जहां दोस्तों फिर 2021 के अंदर वीवो ने जो है 440 करोड रुपीज पे किये अब बात चले थी 2022 के लिए पर दोस्तों 2022 में टाटा ने रिप्लेस कर दिया टाटा स्पॉ कर दोस्तों पेंगे पुपीज जुपीज झाल लाटा है